Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपनी यूट्यूब वीडियोस के लिए एक एचडी क्वालिटी का thumbnail कैसे बना सकते हैं, कैसे उसे क्रिएट कर सकते हैं। और जैसा कि आपको मेरी इस वीडियो की स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा कि मैंने ये एक एचडी क्वालिटी का thumbnail बनाया हुआ है और आपको इसे बनाने के लिए कोई भी पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। ये बिल्कुल फ्री में ही मैंने अपने मोबाइल फ़ोन से ही बनाया है। तो मैं आपको सारा प्रोसेस मोबाइल से ही करके दिखाऊंगा, मोबाइल फ़ोन में ही बना के दिखाऊंगा, आपको सिखाऊंगा और पीसी या लैपटॉप की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो वीडियो ये काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि तभी आपको समझ में आएगा कि आपको किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से thumbnail को क्रिएट करना है, कैसे उसे बनाना है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो हमें सबसे पहले प्ले स्टोर के अंदर जाना है और यहाँ पे हमें एक एप्लीकेशन अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करनी है जिसका नाम है पिक्सल लैब। तो ये आ गई है हमारे सामने, इसको ओपन कर लेंगे और इसको आपको अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। इससे काफ़ी अच्छे thumbnail आप बना सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से और ये बिल्कुल फ्री है। तो यहाँ पे मैं इसे ओपन कर लूँगा क्योंकि मैंने इसे डाउनलोड किया हुआ है। तो मैं यहाँ ओपन पे क्लिक करूँगा तो ये इस तरीके से होम स्क्रीन इसकी खुल जाती है यहाँ पे। तो यहाँ पे सबसे नीचे आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो ये थीम्स दे रखी हैं पीछे की कि आप थीम्स कौन सी लेना चाहते हैं। तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से कोई भी थीम आप ले सकते हैं, ये थीम भी सिलेक्ट कर सकते हैं आप। उससे पहले सबसे पहले अब हम इसमें साइज़ की बात करते हैं। तो यहाँ पे आपको थ्री लाइंस दिख रही होंगी टॉप राइट कॉर्नर में, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इमेज साइज़ का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उस इमेज साइज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे ये कस्टम वाले पे आपको क्लिक करना है और हमें YouTube thumbnail बनाना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ से काफ़ी सारी चीज़ें आप बना सकते हैं, Facebook art, cover art, profile picture, YouTube channel banner, thumbnail. तो हमें thumbnail बनाना है तो हमें YouTube thumbnail इसके ऊपर सेलेक्ट कर लेना है। तो ये सिक्सटीन रेशियो नाइन ऑटोमेटिक आ गया और साइज़ भी आ गया इसका, ठीक है। बारह सौ अस्सी इसकी चौड़ाई है और सात सौ बीस इसकी हाइट है। इसके बाद हमें इसे ओके कर लेना है। तो ये हमारा वो साइज़ बन गया जो हमारे यूट्यूब वीडियोस का होता है। तो ये हमारा thumbnail का साइज़ हो गया। उसके बाद यहाँ पे ये जो न्यू टेक्स्ट है ये सिलेक्टेड हो रखा है अभी, तो इसको यहाँ पे ऊपर से डिलीट कर देंगे, ठीक है। इसको अभी हमें हटा देना है। तो अब हम यहाँ पे thumbnail बना बनाते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ, कुछ इसकी फीचर्स बता देता हूँ। एक तो सबसे पहले ऊपर प्लस पे आपको टैप करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ से टेक्स्ट लिखना है, तो टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और ये इस तरीके से आ जाएगा। इसको हटा देता हूँ अभी। फिर से प्लस पे क्लिक करके आप यहाँ से स्टिकर, शेप्स, गैलरी से कोई फ़ोटो यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है, या ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ से सारी चीज़ें आप कर सकते हैं।
तो मैं सबसे पहले कोई थीम ले लेता हूँ इसमें। तो आप यहाँ से नीचे से सिलेक्ट कर सकते हैं थीम। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन में इसमें टेक्स्ट और कोट्स है, यहाँ से भी आप टेक्स्ट लिख सकते हैं। और थर्ड ऑप्शन में आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आपके सामने हैं। और फोर्थ में आप इमेज का साइज़, कलर, यहाँ से भी आप फ्रॉम गैलरी से यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं, ट्रांसपेरेंट, कलर, सारी चीज़ें यहाँ पे फंक्शंस आ जाते हैं। तो मैं इसमें एक गैलरी से फ़ोटो इंपोर्ट कर लेता हूँ आपको सिखाने के लिए। तो प्लस पे क्लिक करेंगे और फ्रॉम गैलरी से मैं एक फ़ोटो डाल देता हूँ इस पर क्लिक करके। तो मैंने एक फ़ोटो ये सिलेक्ट कर ली है, ठीक है, ये प्रॉपर साइज़ में आ रखी है, आप देख सकते हैं। तो आपको भी जो फ़ोटो यहाँ पे लगानी है वो आपको लैंडस्केप साइज़ में क्लिक करनी है, मतलब फ़ोन को टिल्ट करके जैसे आप यूट्यूब वीडियोस बनाते हैं उस रेशियो में आपको क्लिक करनी है, ठीक है। तो ये बहुत आसानी से बन जाएगा उसके बाद, ठीक है। तो मैंने ये फ़ोटो वैसे क्लिक कर रखी थी और अब मैं यहाँ पे टिक पे क्लिक कर दूँगा तो आप देख सकते हैं ये यहाँ पे आ चुकी है। तो मैं इसकी साइज़ को यहाँ पे इंक्रीज़ कर देता हूँ, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेंगे। यहाँ पे ये लगा दिया मैंने। तो इस तरीके से यहाँ पे मैंने फ़ोटो इंपोर्ट कर दी। तो आप भी ऐसे कर सकते हैं। आप कैमरे में से खींचना चाहते हैं तो यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं फ्रॉम कैमरे का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करके कैमरे से कोई फ़ोटो यहाँ पे डाल सकते हैं। अब इसमें अगली बारी आती है यहाँ पे टेक्स्ट लिखने की। तो उसके लिए हम यहाँ पे नीचे ए का ऑप्शन है, यहाँ से भी टेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हैं या फिर मैं प्लस पे क्लिक करूँगा और यहाँ से टेक्स्ट वाले पे जाऊँगा तो आप देख सकते हैं ये टेक्स्ट यहाँ पे आ गया है। इस पर डबल क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मैं कोई भी टेक्स्ट लिख सकता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ how to create, how to create लिख देता हूँ, ओके कर देता हूँ। और यहाँ पे मैं फिर से इस पर क्लिक, ये सिलेक्ट रहने देता हूँ और नीचे इसका कलर चेंज करना है अब हमें। तो इसके कलर के लिए हमें यहाँ पे ये सेकंड जो ऑप्शन है जिसमें टेक्स्ट लिखते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ से हम टेक्स्ट में एडिट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, कॉपी पोजीशन, इसे स्क्रॉल डाउन करेंगे, हम स्क्रॉल करते रहेंगे राइट साइड में, ठीक है। तो यहाँ पे कलर का एक ऑप्शन आ गया। अब यहाँ से हम कलर सेलेक्ट कर सकते हैं, कौन सा कलर मैं रखना चाहता हूँ यहाँ पे इसका। तो मैं अभी यहाँ पे ब्लैक रख लेता हूँ, ठीक है। इसको साइज़ को इसको पकड़ के हम बड़ा कर सकते हैं, how to create और बड़ा कर सकते हैं। तो आपने देखा जैसे मेरी ये बैकग्राउंड वाली पिक्चर यहाँ पे हिल चुकी है, तो मैं क्या करूँगा, इसको मैं लॉक करूँगा। तो यहाँ पे आपको ये जो थ्री लाइंस हैं, थ्री डॉट्स हैं जो, उसके नीचे एक आइकन दिखाई देगा, आपको उस पर क्लिक करके यहाँ पे इसे लॉक कर देना है। तो आप देख सकते हैं, अब आप इसको मैं हटा देता हूँ। ये देखिए अब ये फ़ोटो पीछे की नहीं हिलेगी, सिर्फ टेक्स्ट हिला सकते हैं हम, ठीक है। तो अब इस तरीके से हम एडजस्ट करेंगे। तो how to create यहाँ पे लिख देंगे। अब यहाँ पे इतना साइज़ कर देते हैं इसका, यहाँ पे और ऐड कर देते हैं how to create H D ठीक है, ये लिख देता हूँ मैं। यहाँ पे इसका साइज़ थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ इस तरीके से, यहाँ पे लिख देता हूँ। उसके बाद अब हमें यहाँ पे मान लीजिए इसमें बैकग्राउंड देना है, बैकग्राउंड का कोई कलर देना है, तो नीचे स्क्रॉल करेंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ये बैकग्राउंड आ गया। तो इसे इनेबल कर देंगे हम, तो आप देख सकते हैं वो पीछे कलर आ गया। तो यहाँ से हम कोई भी कलर दे सकते हैं इसमें। तो मैं जैसे यहाँ पे ये वाला कलर चूज़ कर लेता हूँ, या उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ इसमें, इसको कैंसिल कर देते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इसमें अगर हमें स्ट्रोक देना है तो यहाँ पे एक स्ट्रोक का ऑप्शन है, आपको स्क्रॉल करते जाना है और इस स्ट्रोक वाले ऑप्शन के ऊपर एनेबल कर देना है। तो आप देख सकते हैं ये बोल्ड हो गया और अच्छा हो गया। तो इसे हम रेड भी कर सकते हैं, वाइट भी कर सकते हैं, या जो कलर हम करना चाहें वो इसका कलर हम यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। जैसे ये ब्लैक है अभी, तो मैं इसको रेड कर देता हूँ, या मैं एक काम करता हूँ यहाँ पे इसको मैं ब्लैक, ठीक है, ब्लैक कलर में इस तरीके से दिखाई देगा ये, और वाइट कलर में इस तरीके से दिखाई देगा। अभी ये वाइट कैसे दिखाई देगा मैं आपको इसको और अच्छे तरीके से करके दिखाता हूँ। इसे ओके कर देना है अभी हमें, ठीक है। तो यहाँ पे हम अब बैकग्राउंड कलर लेंगे इसका, इसे इनेबल कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है ये ब्लैक एंड वाइट का मैंने अभी स्ट्रोक लगाया था इसमें, ठीक है। ये देख सकते हैं आप कितना अच्छा लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे नीचे कलर आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं, आप ब्लैक कलर कर सकते हैं इस तरीके से, या आप जौन सा कलर यहाँ पे आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ पे रख सकते हैं, या आप देख सकते हैं इस तरीके से आप चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे रेड रख सकते हैं आप इस तरीके से। मैं अभी ये वाला कलर रख लेता हूँ। तो ये इस तरीके से यहाँ पे आ गया how to create HD। और नीचे यहाँ पे हम एक और टेक्स्ट ऐड करेंगे, प्लस पे जाएंगे, फिर से टेक्स्ट पे जाएंगे और इसको यहाँ पे पकड़ के लाएंगे और डबल क्लिक करके यहाँ पे लिखेंगे। अब हम यहाँ पे लिख देता हूँ मैं YouTube, YouTube thumbnail, okay, ठीक है। अब इसको मैं कलर दे देता हूँ, इसमें मैं पहले बैकग्राउंड लगा देता हूँ। बैकग्राउंड कहाँ गया हमारा, यहाँ से नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे ये बैकग्राउंड आ गया, इसे इनेबल कर दिया और बैकग्राउंड का कलर मैं रेड रख देता हूँ। उसके बाद ओके कर देंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं ये अच्छा लग रहा है। अब इसको थोड़ा सा बड़ा कर देंगे। इसमें भी अगर आप स्ट्रोक देना चाहें तो वो देख सकते हैं। फिर से मैं यहाँ पे स्क्रॉल करूँगा नीचे और यहाँ पे मैं स्ट्रोक लगा दूंगा, इसे इनेबल करूँगा। ये देखिए ये और भी अच्छा लगने लग गया। अब इसको मैं और बड़ा कर देता हूँ। How to create YouTube thumbnail, how to create HD YouTube thumbnail, ठीक है। इस तरीके से इसका कलर हम बैकग्राउंड का जो कलर है वो और चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे और डार्क रेड लगाने की कोशिश करता हूँ मैं। ये बैकग्राउंड वाला आ गया। नीचे जाएंगे, यहाँ पे ये रेड देख सकते हैं आप, ठीक है। रेड की और हम यहाँ पे प्लस करके और भी कलर ले सकते हैं जो हमें रेड में अच्छा लगे। तो मैं और डार्क ले लेता हूँ थोड़ा इससे, यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ओके कर देता हूँ। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है अब ये how to create YouTube thumbnail. ठीक है, उसके बाद ओके कर देंगे। उसके बाद फिर से और टेक्स्ट लेंगे दोबारा से, हम और भी कुछ लिखना चाहें इसमें तो ये हमारा टेक्स्ट आ गया। इस पर डबल क्लिक कर देंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे ऑन मोबाइल। ओके, यहाँ पे आ गया ऑन मोबाइल। उसके बाद यहाँ पे आप फिर से नीचे जाके यहाँ पे इसका बैकग्राउंड लगा सकते हैं इसमें। तो मैं यहाँ पे बैकग्राउंड ले लेता हूँ, इनेबल कर दूँगा। कलर मैंने ब्लैक ही रहने दे दिया इस बार, तो मैंने इसको पकड़ के ऐसे बड़ा कर दिया। ये आप देख सकते हैं ऑन मोबाइल। इसमें भी अगर आप चाहें तो स्ट्रोक लगा सकते हैं, या फिर आप और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, शेडो दे सकते हैं। इनेबल करेंगे तो शेडो आ जाएगी इसमें। ठीक है, मैं अभी शेडो नहीं लगाना चाहता तो मैं इसमें स्ट्रोक लगाऊंगा। ये आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक इसने कलर चूज़ कर रखा है। हम चाहें तो अपने अकॉर्डिंग कलर लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से जो सा कलर आप सिलेक्ट करेंगे वो उस तरीके से ही आ जाएगा। रेड लेना चाहें या वाइट, ब्लैक, जो आप लेना चाहें वो आप यहाँ से ले सकते हैं। ठीक है, तो मैंने ओके कर दिया। उसके बाद ये इस तरीके से दिखाई देगा, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप चाहें तो इसका साइज़ थोड़ा सा छोटा कर लें यहाँ पे। ठीक है, YouTube thumbnail वाला साइज़ ये बड़ा हो गया। How to create YouTube thumbnail on mobile. तो ये देख सकते हैं आप कितना अच्छा लग रहा है ये देखने में भी। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से आप पाँच मिनट के अंदर ही थंबनेल बना सकते हैं अपना। तो ये थंबनेल जैसे बन गया है, उसके बाद आपको ऊपर सेव का ये ऑप्शन दिखाई देगा प्लस के बाद इस सेव वाले ऑप्शन पे। अब यहाँ पे दो चीज़ें पूछता है, save as project, save as image. तो हम इसे सेव एज इमेज करेंगे और यहाँ पे ये आपसे क्वालिटी पूछता है, इमेज फॉर्मेट पूछता है। ये देख सकते हैं आप, हमें ये कुछ भी नहीं सेवना, सेम इसी में करना है हमें। सेव टू गैलरी कर देंगे, ऐड को कैंसिल कर देंगे। तो हमारी जो इमेज है ये इस तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन से एक एप्लीकेशन पिक्सल लैब का यूज़ करके बहुत ही अच्छा एचडी क्वालिटी का थंबनेल आप अपनी यूट्यूब वीडियोस के लिए बना सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब आपने ये अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से ही एक एचडी क्वालिटी का थंबनेल अपनी यूट्यूब वीडियोस के लिए बना सकते हैं, उसे क्रिएट कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन आता है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे इस कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you.